इस बीच उस NCP के विधायकों की भी बैठक हुई जिसने कल बिना मांगे बीजेपी को समर्थन का ऐलान कर दिया था। पार्टी अध्यक्ष शरद पवार की मौजूदगी में ये बैठक हुई। इसमें Ajit Pawar को विधायक दल का नेता चुना गया। बैठक में शरद पवार ने नेताओं को बताया कि पार्टी ने बीजेपी को समर्थन का प्रस्ताव क्यों दिया। NCP अध्यक्ष के मुताबिक ये दिखाने का वक्त आ गया है कि सत्ता न होने के बावजूद वो कैसे महाराष्ट्र की सेवा कर सकते हैं।
विचारधारा से हम बिल्कुल अलग नहीं हो रहे, लेकिन अपने महाराष्ट्र में हम विधानसभा आई है, इसीलिए सपोर्ट देना जरूरी था और बाहर से सपोर्ट किया है और किसी ने हमें मांगा नहीं था, लेकिन बाहर से सपोर्ट रखकर स्टेबिलिटी आनी चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि देखो किसी को मेजॉरिटी नहीं मिल रही है, मिली है और इसीलिए सब वैसे ही चुप बैठे हैं।